आज हम आपको भगवान शंकर की बरी ही अद्भुत कहानी सुनाने जा रही हूँ। एक बार भगवान भोले नात, पृत्वी लोक पर भ्रमण के लिए गए, तो उन्होंने एक युवा को देखा, वह इश्वर को दोश देता, जा रहा था, वह अपने जीवन से निराश था, दुखी था, तब भगवान शंकर बौध भिक्षु का रूप धारन करके उस युव अधूरा छोर कर जाने की गलती मत करिएगा, क्योंकि इस पवित्र कथा को पूरा सुनने से मन चाहा फल की प्राप्ति होगी, इसलिए इस कथा को पूरा सुने, आप शिव भक्त हैं तो भोले नात का अनादर ना करें, सुख और दुख एक ही सिक्के के दो पहलू हैं, ये अगर आप वास्तविक तोर पर देखें, अगर आप इस बात को अच्छी तरह से समझें, तो आप ये समझ पाएंगे कि हमारे जीवन में केवल एक ही दुख होता है, और दुख क्या है, वो हम इस कहानी के माध्यम से जानेंगे, और उस दुख का निवारन, उस दुख का सम अधान क्या है, वो भी हम इस कहानी में ही जानेंगे, तो इस कहानी के अंध तक जरूर बने रही है, एक समय की बात है, एक गाव में एक व्यक्ति रहता था, उसका नाम सोनू था, वह बरा आलसी था, और अपने जीवन से बहुत निराश था, और उसका कारण यह था, कि उस अच्छी नौकरी कर ले, लेकिन वह उनकी एक नहीं सुनता था, उसके घर वाले दूसरों का उदाहरन दे कर, उसे ताने मारते थे, उसे तरह तरह की बातें कहते थे, लेकिन उसे कोई फर्क नहीं पड़ता था, जबकि उसके सारे मित्र काम्याब हो चुके थे, कोई अच् पूछता, कि तुम क्या कर रहे हो, तो वह कुछ नहीं कह पाता, उसे यह कहने में बहुत शर्म महसूस होती थी, कि वह कुछ नहीं करता, वो हमेशा सबसे केवल एक ही बात कहता था, कि मैं कोशिश कर रहा हूं, लेकिन उसकी कोशिशों का कोई भी फल, किसी को नजर नहीं आ रहा था, देखते ही देखते अब ऐसा समय आ चुका था, कि सोनू सभी से मुह चिपाता फिरता, ताकि कोई उसे यह न पूछ ले, कि तुम क्या करते हो, जिस कारण वो कभी किसी के सामने भी नहीं आता था, धीरे धीरे उसका मन दुखी होने लगा था, वह बहुत निरा कि मेरे हाथों में कुछ नहीं है, तो मैं क्या कर सकता हूँ, अकेले बैठकर वह रोता रहा, और भगवान को दोश देता रहा, एक दिन छुपता, छुपाता वह घर से निकल कर कहीं जा रहा था, तभी उसने रास्ते में देखा, कि एक बौध भिक्षू लोगों को प्रव प्रवचन दे रहे हैं, और प्रवचन में वह दुख की बातें कर रहे हैं, सोनू कुछ देर के लिए अपना मुह छुपा कर, वहीं पर खरा हो गया, ताकि उसे कोई देख न ले, और चुपचाप वह उन्व भिक्षू की बातें सुन रहा था, बौध भिक्षू सभी को प चीखना चाहिए, आप चाहें तो अपने जीवन में अपने दुखों को अपना गुरु बना सकते हैं, और उससे सीख सकते हैं, या फिर आप चाहें तो अपने दुखों पर बैठ कर रो सकते हैं, लेकिन इससे आपको कोई लाभ नहीं मिलेगा, बलकि आप दिन बादिन और कमजोर होते जाएंगे, निराश होते जाएंगे, सोनू छुप छुप कर उन बौध भिक्षू की ये सारी बातें सुन रहा था, जैसे ही उपदेश खत्म हुआ, वह उन बौध भिक्षू के पास पहुँचा, उन्हें प्रणाम करके वह कहता है, हे महत्मा, अभी आप कुछ देर पहले दुख को गुरु बता रहे थे, आप कह रहे थे कि दुखों से हमने सीखना चाहिए, हमें उन्हें अपना गुरु बनाना चाहिए, लेकिन मैं भी तो अपने दुखों से परेशान हूँ, अपने जीवन से परेशान हूँ, मैंने अब तक जो दुख छिला है, अब इसके बाद हमारा जीवन समाप्त हो जाएगा, इसके बाद हमें कुछ नहीं मिलने वाला, और यहां तक कि हमें मृत्यू भी उसके सामने कम लगती है, जब लोग ताने मारते हैं, जब लोग यह कहते हैं, कि तुम क्या कर रहे हो, तुम मन को बहुत ठेस पहुचती है, और मैं उनसे कुछ नहीं कह पाता, सोनू की यह सारी बातें सुनकर, वो बौध भिक्षुक सोनू से कहते हैं, बेटा, तुम्हें क्या दुख है, और तुम दुख के बारे में ऐसी बातें क्यों कर रहे हो, सोनू ने अपने उपर बीती हुई, सारी बातें उन बौध भिक् कोई असली दुखा है, तब तुम मेरे पास आना, मैं इसका समाधान तुम्हें अवश्य बताऊंगा। इतना सोच कर वह वहां से चला गया, सभी लोगों के ताने सुन सुन कर, सोनू बहुत ठक चुका था, तो बहुत निराश हो चुका था, जिस कारण उसने निर्णए लिया, कि वह अब कुछ करके दिखाएगा, उसने अपने पिता से थोरा सा रुपया लिया, और उस रुप अब कर दिखते ही देखते केवल तीन सालों, के अंदर वह एक बहुत बरा व्यापारी बन गया, अब उसके पास धन दौलत की कोई कमी नहीं थी, लोग जो से पहले नापसंद किया, करते थे, अब उससे पसंद करते थे, उसकी चिंता करते थे, उसके कारियों की सराहना करते थे, उसके माता पिता भी अब अपने बेट उसे और फैलाना चाहिए जब तुम आज केवल इस नगर के सबसे बड़े व्यापारी हो तब तुम इतना खुश हो। अवश्य आएगा। उसने कई लोगों से अधिक मात्रा में धन उधार ले लिया जिससे उसके ऊपर अब काफी रण हो चुका था। और इतना ही नहीं वो यहाँ पर नहीं रुका। इस कारण उसके मन में अब पहले जैसा वह सुकून नहीं था। उसे अब रातों को नींद नहीं आती थी। वह केवल एक ही विचार में लगा रहता था कि किस तरह से उसका व्यापार पूरे राज्य में फैल जाएगा और वह इस राज्य का सबसे बरा व्यापारी बन जाएगा। केवल अपने व्यापार को और उन्नती पर ले जाना था। एक दिन सोनू अपने रच पर बैठ कर एक मार्ग से होकर गुजर रहा था। तब ही रास्ते में उन्हें गुरुवर का आश्रम परा। ये देखकर वह उन बौध भिक्षू के पास गया। और बौध भिक्षू से कहने लगा, हे महात्मा आपने कहा था। कि जब मेरे जीवन में कोई असली दुख आये, तब मैं आपके पास आऊ, इस कारण मैं यहां पर आया हूँ, आज मैं बहुत दुखी हूँ, मैं रातों को सो नहीं पाता, मेरे पास सब कुछ होते हुए भी, मैं उनका लुद्फ नहीं उठा पाता, उसने अपनी सारी बात एक-एक करके उन बौध भिक्षू को बता दी, तब ही वह बौध भिक्षू सोनू से कहते हैं, बेटा, जब तुम पहली बार आये थे, तब भी तुम बहुत दुखी थे, लेकिन तब तुमने अपने दुख से क्या सीखा था? इसके जवाब में सोनू उन बौध हे महात्मा, जब मैं अपने जीवन में कुछ नहीं कर पा रहा था, तब मैंने अपने दुखों से यह सीखा था, कि केवल सोचने मातर से कुछ नहीं होगा, उसके लिए हमें कुछ करना भी परेगा, और केवल कोई कर्म करना ही, हमें सफल नहीं बनाता बलकि, उस कर्म को उस क्यों न लगने लगे कि अब आपके जीवन में कुछ नहीं बचा और आप कुछ नहीं कर सकते तब भी होसला बनाए रखो उम्मीद न छोड़े और अपने कार्य पर डटे रहो यह सोच कर कि जब तक मैं अपने कार्य को सफल नहीं कर लेता जब तक मैं अपने लक्षय तक नह बातें सुनकर वह बौध भिक्षु मुस्कुराने लगे और इस सोनू से कहते हैं बेटा जब तुम्हारे जीवन में असली दुख आये तब तुम मेरे पास आना मैं तुम्हारी समस्या का समाधान अवश्य करूंगा इतना कहकर वह बौध भिक्षु बहां से उठकर चले सोनू एक बार फिर से उनकी ये बातें सुनकर आश्चर्य चकित रह गया उसे अब ये समझ नहीं आ रहा था कि क्या उसने जो दुख देखा है उससे जो तकलीफें अब तक सही है क्या वह असली दुख नहीं है उसके मन में अब एक सवाल उत्पन्न होने लगा कि असली बॉद्ध भिक्षू सोनू के पास एक बड़ा सा घरा लेकर पहुच जाते हैं। उस घरे के अंदर सोने के सिक्के थे। उस घरे को देते हुए। वह बॉद्ध भिक्षू सोनू से कहते हैं, बेटा तुम इसे उस पैर के नीचे दबा दो, क्योंकि ये मेरे किसी काम का नहीं हैं। जब मुझे इसकी जरूरत परेगी, तब मैं वहां से खोद कर इसे निकालूंगा। लेकिन अभी के लिए इसे वहां पर मिट्टी के नीचे दबा दो। सोनू ने उस बॉद्ध भिक्षू की बात मान ली। और वो घरा उस पैर के नीचे जाकर मिट्टी में दबा द लेकिन माल की गुणवत्ता अच्छी ना होने के कारण। अब उसके व्यापार में घाटा होने लगा। और धीरे धीरे ऐसा समय आया कि उसका व्यापार पूरी तरह से चौपट हो गया। अब उसके पास कुछ नहीं बचा था। बलकि उसने जो करजे लिये थे, वो करजे बुरे समय पर साथ देंगे। लेकिन सबसे पहले उसके मित्र ही उसे अपना करज वापस लोटाने की मांग करने लगे। तब सोनु को एहसास हुआ की कोई भी अपना नहीं है। उसने अपने मित्रों से उस करज को लोटाने के लिए थोड़ी सी महलत मांगी। लेकिन बर्ज लोटाने के लिए। वह मुहलत नहीं दी बलकि वे लोग उसे जान से मारने की धमकी देने लगे। अपने मित्रों के मुह से यह सब सुनकर सूनू बहुत ही आश्चर्य चकित रह गया। वह जो कुछ सोच रहा था, सब कुछ उल्टा पर गया। जिस व्यापार के चलते उसके इतने मित्र बने थे, इतने शुभ चिंतक बने थे, वे सब उससे दूर जाने लगे थे। हर कोई उससे पीछा छुडाना चाहता था, कोई भी उसका साथ नहीं देना चाहता था, धीरे धीरे उसकी सारी संपत्ती नीलाम हो गई। अब उसके पास कुछ नहीं पजा था, वह सरक पर आ चुका था, उसने हार मान कर अपने माता पिता से कहा, पिता जी मेरी मदद कीजिए, मेरे उपर बहुत रण है, मुझे उसे लौट आना है, क्रिपा करके मुझे थोड़ा सा धन दे दीजिए, इस पर सोनू के पिता ने सोनू से कहा, बेटा मेरे पास तो ले दे कर बस यही एक छोटा सा घर है, अगर ये अभी मैं तुम्हें दे दू, यदि मैं इसे भी बेच दू, तो मैं और तुम्हारी मा कहां रहेंगे, हमें भी दर-दर की ठोकरें खानी परेगी, हमें भी सरकों पर भीक मांगनी परेगी, ले दे कर अब हमारे पास अब यही संपत्ति बची है, इसलिए मैं तुमसे क्षमा मांगता हूँ, अपने माता-पिता के मुख से यह सुन कर, सोनु चुप-चाप वहां से चला गया, और मन ही मन वह सोच रहा था, कि अब मेरे पास कुछ नहीं बचा, जो था, वह तो सब लुट गया, बरबाद हो ग वह पहारी पर चढ़ता ही जा रहा था, कि तभी उसे याद आया कि उन बौध भिक्षु ने कहा था, कि जब तुम पर असली दुखाए तभी तुम मेरे पास आना, मैं तुम्हारी समस्या का समाधान अवश्य करूँगा, यह सोच कर सोनु के मन में एक बार फिर उम्मीद क वह लहर दौर परी, शोनु तुरंत दौरता हुआ उन बौध भिक्षु के पास पहुँचा, और सोनु ने उन्हें प्रणाम करके, अपने उपर बीती हुई हर एक बात उन्हें बता दी, और कहने लगा, हे महात्मा आपने कहा था, कि जब मेरे उपर असली दुखाएगा, तब आप उसका समाधान अवश्य करेंगे, तब ही वह बौध भिक्षु सोनु की इस बात को सुनकर, मुस्कुराने लगे और कहते हैं, बेटा कहा है असली दुख, जब तुम्हारे जीवन में असली दुखाएगा, तो मैं उसका समाधान अवश्य करूँगा, उन बौध भिक्षुओं से कहा, हे, महात्मा आखिरी असली दुख क्या होता है, क्या मैंने आज तक जो भी दुख छिला है, जो भी तकलीफें आज तक मैंने सही है, क्या ये दुख नहीं है, क्या इसे दुख नहीं कहते, तब ही वो बौध भिक्षु सोनु से कहते हैं, बेटा, पहल लो तुम्हारी तरक्की में तुम्हारा पीछा करते हैं, तुम्हारे साथ चुरते हैं, वो लोग तुम्हें अवश्य धोखा देंगे, क्योंकि ऐसे लोग बुरे समय पर तुम्हारा साथ नहीं देने वाले, बल्कि तुम्हारा फाइदा उठाने का ही वह प्रयास करेंगे। इसलिए ऐसे लोगों पर भरोसा न करें, बलकि जो लोग तुम्हारी असफलता के समय पर, तुम्हारे बुरे समय पर तुम्हारे साथ खरे हैं, वही तुम्हारे असली मित्र हैं, और वही तुम्हारे साथ रहते हैं, और ऐसे लोग तुम्हें बहुत कम मिलते हैं, और जिन्ह लालच न करो और अपने लक्षे तक पहुँचने के लिए किसी के लिए भी कोई शड्यंत्र न रचो क्योंकि ऐसा करने से तुम्हारे साथ ही बुरा होगा और तुम्हें हमेशा नुकसान में रहोगे। लक्रो और जब तुम्हारे जीवन में असली दुख आए तब तुम मेरे पास आना मैं इसका समाधान अवश्य करूँगा। जिस कारण उसने उन बौध भिक्षूओं को प्रणाम किया उनका धन्यवाद किया और वहां से चल परा। सोनु ने उस सोने के सिकों से सभी का करजा लोटा दिया और अपने लिए एक बार फिर से नया व्यापार शुरू किया। लेकिन अब की बार वो बहुत खुश था क्योंकि इस बार उसने कोई लालच नहीं की। नहीं किसी के लिए शर्यंत्र रचा बलकि उसने पूरी इमानदारी और मेहनत के साथ अपने व्यापार पर काम किया। लेकिन जैसे जैसे आप धनी होते जाते हैं, जैसे जैसे आप अमीर बनते जाते हैं, आपके मन में एक डर और उत्पन होने लगता है और वह अपनी दौलत को नक हो देना, जिस कारण आप लोग दान करना शुरू कर देते हैं, पुन्य करना शुरू कर देते हैं, लोगों क की मदद करते हैं ताकि आपके जीवन में कभी कोई दुख ना आए लेकिन यह जीवन सुख और दुख का संगम है जिस कारण हर किसी को सुख और दुख से होकर गुजरना ही पड़ता है इसी वजह से एक बार फिर से सोनु के जीवन में एक और दुख उत्पन्न हुआ अपकी मन में हजारों सवाल उत्पन्न होने लगे वह अपने घर लोटा घर लोट कर उसने देखा कि जिस संपत्ति के लिए वह हमेशा लड़ते जगरते रहते थे आज उसकी देखभाल के लिए कोई नहीं था उसके माता-पिता ने जो भी महनत की जो भी अपने जीवन में एकठा किया सब यही रह गया लेकिन अब सब कुछ खत्म हो चुका था और सोनु का मन अब बहुत पेचैन हो रहा था उसके मन में हजारों सवाल उत्पन्न हो रहे थे और वह अपने आपको बहुत अकेला महसूस कर रहा था उससे बहुत खाली सा महसूस हो रहा था उसने इधर लेकिन उसे कुछ समझ नहीं आया, तभी उसे उन बौध भिक्षू की याद आई, वित्तुरंथ ही भागा भागा उन बौध भिक्षू के पास पहुंचा, उसे देखते ही उन बौध भिक्षू ने सोनु से सवाल किया और कहा, क्या बात है बेटा? क्या कोई फिर से दुख आनपरा है, तभी सोनु ने कहा, नहीं गुरुदेव, अब तो सब ठीक है, लेकिन आज मेरे माता पिता की मृत्यू हो गई, और मैं बहुत अकेला महसूस कर रहा हूँ, मैं बहुत दुखी महसूस कर रहा हूँ, जैसे कुछ खाली सा है, जैसे कुछ अकेला पंसा, तभी वह बौध भिक्षू सोनु से कहते हैं, बेटा इसमें दुखी होने वाली बात क्या है, यह तो जीवन है, एक दिन तो सभी को जाना है, यहाँ पर कोई भी रहने नहीं आया, और ना ही कोई रहेगा, हम सब एक न एक दिन मृत्यू को प्राप्त हो ही जाएंगे, और मृत्यू क कब आएगी, यह किसी को नहीं पता, हो सकता है कि तुम्हारी मृत्यू कल ही हो जाएगी, या फिर आज और अभी, यह सुनकर सोनु आश्चर्य चकित रह गया, उसने उन बौध भिक्षू से कहा, हे महराज आप ये क्या कह रहे हैं, मैं तो अभी जवान हूँ, और मुझे तो अभी अपनी पूरी उम्र जीना है, मैं तो जीना चाहता हूँ, कुछ करना चाहता हूँ, और आप कह रहे हैं कि मैं कभी भी मृत्यू को प्राप्त हो सकता हूँ, इस पर वो बौध भिक्षू सोनु से कहते हैं, बंदे इस भ्रम में मत रहना की, मृत्यू केवल बूढ बूढ़े को आती है, बूढ़ों के सामने तो उनके जवान बच्चे तक मर जाते हैं, बृत्यू कभी किसी की उम्र देख कर नहीं आती, और ना ही किसी को बता कर आती है, उन बौध भिक्षू के मुख से ये सारी बातें सुनकर, सोनू और भी ज्यादा बेचैन हो गया, औ अब भी वह कोई कार्य करता, तो उसके मन में धेर सारे प्रश्न उठने लगते हैं, वो क्या कर रहा है, क्यों कर रहा है, और उसने इस कार्य को क्यों किया, उसके मन में अब एक और प्रश्न उत्पन्न होने लगा था, क्या हम यहाँ पर केवल इसी लिए आते हैं, कि इस ज कि जीवन का असली मतलब क्या है, उसने कई विद्वानों से पूझा, अपनी तरफ से जो मुम्किन हो सकता था, खोज बीन की लेकिन उसे कोई भी जवाब नहीं मिल पा रहा था, और जब उसे कोई जवाब नहीं मिला तो उसका दुख और भी बढ़ गया, जिस कारण उसके मन बाद्ध भिक्षू के पास पहुँचा, और उसने अपने मन की सारी बातें उन गुरुवर को बता दी, तभी वो बाद्ध भिक्षू मुस्कुराने लगे, और सोनू से कहते हैं, बेटा, आज पहली बार तुम्हारे जीवन में असली दुख उत्पन्न हुआ है, वास्तव उने कहा, हे महात्मा, मेरे इस दुख का समाधान कीजिए, मुझे इस दुख का निवारन दीजिए, तभी वह बाद्ध भिक्षू सोनू से कहते हैं, हम सब के अंदर क्रोध, लालच, लोब, जैसी कई वासनाएं हमारे अंदर घर करके बैठ जाती हैं, जिस कारण हम अपने जीवन को टुकरों में जीते हैं, और हमारी चेतना कभी एक नहीं हो पाती, हम कभी एक जगह सोच नहीं पाते, समझ नहीं पाते और हमारी उर्जा शक्ती भी पूरी तरह, सिछिन भिन्न हो जाती है, और आज कल के इस दौर में, हमारे पास तो इतना भी समय नहीं, कि हम एक पल निकाल करके, एक पल के लिए मूर कर, अपने आपको देख सके, अपने आपको समझ सके, वास्तविक्ता में हर कोई यहां पर अपने जीवन भर, केवल दुख-दुख कहकर चिलाता रहता है, उसका समाधान निकालने का हर मुम्किन प्रयास करता है, लेकिन जिसे हम दुख समझते हैं, वा तो दुख है ही नहीं, तो इसका समाधान आपको कहां से मिलेगा, यह तो परिस्थितियां हैं, जिसके कारण हम अपने आपको दुख ही समझते हैं, अपने आपको तकलीफ में समझते हैं, जैसे हम एक परिस्थिती से निकलते हैं, हम किसी दूसरी परिस्थ रास्ता नहीं बचा तब हमारे सामने, हमें किवल एक ही रास्ता नजर आता है, और वह है मृत्यू, लेकिन यह कोई समाधान नहीं है, यह कोई रास्ता नहीं है, इसलिए यदि आप सचमुच अपनी समस्याओं का समाधान चाहते हैं, तो अपने आपको एकठा करना सीखें, अपनी उर्जा को इस संसार में वापस कीजिए, उसे एक कर और अपने उपर ध्यान लगा, मृत्यू से पहले अपने आपको पहचानो, अपने आपको जानो, अपने आपको बिखरने न दो, तब ही सोनू उन बौध्ध भिक्षू से कहता है, हे महराज, तो क्या हमें इस ज इच्छाओं को मार देना चाहिए, हमें संपत्ती इकठा नहीं करनी चाहिए, क्योंकि हम मनुष्य की इच्छाएं, कामनाएं, वासनाएं ऐसे होती हैं, जैसे मानू की एक परवत से गिरता हुआ जहरना, जिस पर किसी का नियंतरन नहीं है, सिवाए देखते रहने के और प पश्य कर सकते हो, गुरुदेव की ये सारी बातें सुनकर सोनू ने गुरुदेव से कहा, हे महाराज, आपका बहुत-बहुत धन्यवाद, आपने मेरी सबसे बरी समस्या का समाधान आज कर दिया है, मैं आज से अपने आपको एकत्रित करूँगा, गुरुदेव, मानव श हमेशा अपने आप से उपर वाले से सवाल करते हैं, कि हमारे जीवन में इतना दुख क्यों है, हम सभी के मन यह सवाल तो अवश्य ही उठता है, और इसका जवाब है कि वह ईश्वर यह चाहता है, कि हम अपने जीवन के अंतिम दुख तक पहुँच सकें, उस गहराई तक हमें यह पता चल सके कि हमने अभी तक अपने आपको नहीं जान, अपने आपको नहीं पहचाना। मानव शरीर के अंदर जो उर्जा है, जो शक्ती है उसके बारे में हम अभी तक नहीं जानते। हम अपने आपको चाहे तो एकत्रित कर सकते हैं, अपने आप पर नियंतरन पा सकते हैं, लेकिन हम अपनी इस उर्जा का बेयर्थ उपयोग करते रहते, व्यर्थ की चीजों में लगा देते, जिस कारण हम अपने आपको कभी नहीं पहचान पाते, और ना ही कभी अपने आप जानना चाहते हैं, अपने आपको पहचानना चाहते हैं, तो पहले आपको खुद को एकत्रित करना होगा, अर्थात ध्यान लगाना होगा, ध्यान से ही आप अपने दुखों की उन समस्याओं का समाधान निकाल सकते हैं, और तभी आप अपने आपको पहचान सकते हैं, जान स और अपने जीवन के हर दुखों का समाधान भी कर सकते हैं इस वीडियो को बोलते समय कोई त्रुटी हो तो मैं क्षमा चाहती हूं उम्मीद है आप सभी को ये वीडियो अच्छी लगी होगी अगर आप शिव के सच्चे भक्त है तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करके कमेंट में हर हर महादेव लिख दीजिए